हेलो मेरे फ्रेंड्स, मेरा नाम है अर्जुन सिंह और मैं स्वागत करता हूं आपका हमारे अपने YouTube channel mister non hacker में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Vega के बारे में, जो कि एक free and open source web application scanner है। इसका मतलब जो आपकी वेबसाइट्स को स्कैन करके उनसे उनकी vulnerabilities और जो उनके थ्रेट्स होते हैं वो आपको बताता है। और इस वीडियो में इतना ही नहीं फ्रेंड्स, मैं आपको इसे अपने WINDOWS कंप्यूटर में इंस्टॉल करके बताऊंगा और करेंगे कुछ डेमो वेबसाइट्स को स्कैन, ताकि आप भी सीख पाओ थोड़ी सी बग बाउंटिंग। चलिए फ्रेंड्स, अब इस Vega के बारे में थोड़ा सी बात कर लेते हैं कि आखिर ये है क्या चीज़। तो फ्रेंड्स, Vega जो है एक फ्री एंड open source, मतलब कि आपको फ्री में मिलता है, आपके लिए इसे कोई पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। क्या है, एक web security testing application है, मतलब कि एक सॉफ्टवेयर है जिससे आप अपनी वेबसाइट्स को या फिर किसी और वेबसाइट्स को स्कैन कर सकते हो उनकी vulnerabilities और थ्रेट्स निकालने के लिए। अगर मैं बात बताऊं कि आखिर ये क्या-क्या कर सकता है, तो मैं बताऊं कि ये है जो XSS यानी कि cross-site scripting और SQL injection और भी जो अन्य अन्य तरह की जो vulnerabilities होती है वेबसाइट्स में, उन्हें निकाल कर आपको बता सकता है। और ये सब जो ये करता है, इतनी पावरफुल चीज़ें जो ये करता है, ये करता है एक वेब लैंग्वेज की मदद से, जावा की मदद से, Javascript की मदद से। फ्रेंड्स, ये Vega जो है खासकर उन वेबसाइट्स के लिए ज़्यादातर काम आती है जिनके जो यूज़र्स होते हैं वो ज़्यादा होते हैं, मतलब वे वेबसाइट्स जिन जो मतलब बड़े वेबसाइट्स होते हैं। छोटी मोटी वेबसाइट्स तो चलो ठीक है, लेकिन जो बड़ी वेबसाइट्स है क्योंकि उनमें जो है बहुत ही सेंसिटिव इन्फॉर्मेशंस होते हैं जो मतलब लीक नहीं होनी चाहिए, तो उनके उन, इसलिए उनमें कोई थ्रेट्स भी नहीं होनी चाहिए। अगर हम बात करें कि कौन करते तो यार ये ज़्यादातर एथिकल हैकर्स जो होते हैं हमारे तरह लोग, और जो वेबसाइट डेवलपर्स होते हैं, सॉफ्टवेयर डेवलपर्स, उनके लिए ज़्यादातर यूज़ होते हैं, मतलब वो ज़्यादा इन्हें यूज़ करते हैं। और Vega के बारे में बताऊं तो Vega एक फ्री टू यूज़ है और इसे जो है डेवलप किया है वो किया है सुपग्राफ कंपनी, मतलब एक कंपनी है सुपग्राफ, ये उसके द्वारा डेवलप्ड टूल है और ये जो है ग्राफिकल वेब ऑडिटिंग टूल है। फ्रेंड ठीक है, Vega ये सारे काम करता है, लेकिन अगर बात करें कि ये मतलब इतना खास क्यों है, इसमें इसमें जो है कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो ऐसे आमतौर पर फ्री टू यूज़ सॉफ्टवेयर्स में देखने को नहीं मिलते हैं, क्योंकि यार ये बहुत ही बढ़िया है। अब मैं इसके फीचर्स बताऊं, जैसे इसमें प्रॉक्सी स्कैनर आपको अलग से मिल जाता है, अगर आप प्रॉक्सी लगा के स्कैन करते हो तो वो भी इसमें फीचर अवेलेबल है आपके लिए। और इसके कुछ आम चीज़ों पर, मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ों पर और हम ध्यान दें तो इसमें ये जो है SQL injection को भी बता देता है, XSS cross-site scripting वो मैंने जैसे आपको बताया था, और भी जो सभी प्रकार की कमजोरी होती है किसी वेबसाइट्स पे नॉर्मली और, और कुछ अलग से भी होती है, तो ये आपको बता सकता है बहुत ही आसानी से। और, और भी बहुत सारे हैं इस काम के लिए वैसे, जैसे कि पोर्टस्वीगर एक है और एक बर्प सूट स्कैनर नाम का भी एक टूल आता है इसके लिए, और नेट स्पार्कर एक बहुत ही फेमस सिक्योरिटी स्कैनर है वो भी है। लेकिन ये जो Vega है ये बहुत ही एक अच्छा वैलिडिटी स्कैनर है, वो भी फ्री टू यूज़ है। इसके पास मतलब जितने फीचर्स हैं उसमें ये वेबसाइट में उपस्थित जो भी मतलब उसकी खराबी है उसकी सीरियसनेस को आपको पूरी तरह समझाता है, खुद उसकी रिपोर्ट भी आपको बना के दिखा सकते हैं। तो मतलब BUG BOUNTY सीखने के लिए, ये नॉर्मली बिगिनिंग के में सीखने के लिए, हैकर बनने के लिए तो आपको कितना फ़ायदेमंद हो सकता है, आप इतना तो समझ गए होंगे। तो चलिए यार, अब मैंने आपको इसका वो तो बता दिया कि इसकी क्या वो है। तो अब इसको हम इंस्टॉल कर इंस्टॉलेशन इसकी सीखेंगे और देखेंगे कि यार कैसे काम करते हैं। इस पर थोड़ा सी मैं भी आपको बता दूंगा, उतना अच्छा तो मैं भी नहीं बता सकता, पूरा BUG BOUNTY एक्सपर्ट तो मैं आपको नहीं बना सकता, उतना बड़ा हैकर मैं भी नहीं हूँ, क्योंकि मैं भी खुद अभी एक स्टूडेंट हूँ। बस मैं आपको इसको थोड़ा सा बिगिनिंग में सिखा दूंगा। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। मगर उससे पहले अगर आप नए आए हो हमारे YouTube channel mister non hacker पे, तो प्लीज़ यार इसे Subscribe कर दो और प्रेस कर दो बेल आइकन को, ताकि आने वाले सभी एथिकल हैकिंग से रिलेटेड वीडियोस आप तक आ पाए और आप उन्हें देखकर एथिकल हैकिंग या फिर टेक से रिलेटेड कुछ तो सीख पाओ। तो चलिए बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, उसके लिए आप भी जो है मेरी तरह अपने पीसी में, WINDOWS पीसी में, लिनक्स में भी कर सकते हैं, लेकिन हम करेंगे फ़िलहाल WINDOWS में, क्योंकि WINDOWS का हम हैकिंग कंप्यूटर बना पाए तो क्या बात है यार। तो आपको भी कोई सा ब्राउज़र ओपन कर लेना, मैंने भी खोल रखा है गूगल क्रोम, आप भी चाहो तो कर सकते हो, मेरे लिए बेस्ट है। तो उसके लिए यार बता दूं मैं आपको, उस ओएस के लिए जो है हमें दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। एक तो जो है ही उसका सेटअप जिसका नाम है Vega, और दूसरी चीज़ है JRE, मतलब जावा रन टाइम एनवायरनमेंट। जो पिछली वीडियो मैंने आपको बनाई थी, पिछली से पिछली वाली एमिथ वाली, मतलब एंड्रॉयड रेड, तो यार उस पर बहुत सारे लोगों को दिक्कत आई थी, नहीं चल रहा था उनके, उसमें पेलोड बना रहे, तो उसका कारण यही यार कि आपके उसमें जावा नहीं था। मैंने बहुत ये पहले से इंस्टॉल कर रखा था, इसलिए मेरे को ध्यान नहीं आया कि इसके लिए जावा की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, मैं आपको बता लेता हूँ। तो देखिए मेरे इसमें जावा लगा हुआ है, ठीक है, मेरे इसमें जावा चल भी रहा है। तो यार आपके पास अगर जावा नहीं है तो प्लीज़ आप इंस्टॉल कर देना। अब ढूंढना कहाँ है, कौन सा वर्जन लगेगा, ये दिक्कतें आती है। कमेंट भी किया था मुझे कुछ लोगों ने, तो यार उसको ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, डिस्क्रिप्शन है मेरे भाई, लिंक यहाँ आपको मिल जाएगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, पिछले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नहीं होगा क्योंकि वहाँ मैं भूल गया था, ठीक है, उसके लिए सॉरी। और ये रहा वो अमित जिसकी मदद से मैंने रैट बनाया था, ये वाला वीडियो भी आप अगर आप नहीं देखा हो तो जाके देख सकते हो, आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो जे आर इंस्टॉल कर देना, नॉर्मल से इंस्टॉलेशन होती है, एक सेटअप आपको डाउनलोड करना है, फिर नेक्स्ट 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 करके डाउन इंस्टॉल हो जाएगा आपके पीसी में, ठीक है। ये रहा, लिनक्स के लिए आता है, WINDOWS के लिए भी आता है, मैक के लिए भी आता है, ठीक है। तो यहाँ से आप आने से डाउनलोड कर सकते हो, इसका लिंक है आपके आपके लिए डिस्क्रिप्शन में। ये रहा, इंग्लिश इंग्लिश में इंग्लिश में कर देता हूँ। तो ये रहा, WINDOWS के लिए तीन है, सिक्सटी फोर बिट होगा, थर्टी टू बिट होगा और एक ऑनलाइन वाला है। तो इसे मैं यहाँ से क्लोज़ कर देता हूँ, आप इंस्टॉल कर देना वरना ये नहीं चलेगा। अब ये इसकी, ये जो सुपक्राफ्ट डॉट कॉम है, इसका लिंक भी आपको कहीं ढूंढने की जरूरत नहीं है, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको यहाँ क्या करना है, प्रोडक्ट्स वाले में जाना है और Vega को डाउनलोड करना है, Vega वाले में जाना है, ठीक है। और जैसे आप यहाँ जाते हो तो ये रहा, यहाँ से सिंपली डाउनलोड का बटन है, डाउनलोड का बटन दबाओगे तो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, और वरना आप ढूंढ ही लोगे डाउनलोड कैसे करते हैं। वेबसाइट ये डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है।
और मैंने क्यों नहीं किया, क्योंकि मेरे पास है, मैंने पहले से कर रखा है सेटअप डाउनलोड। अब बस हमें उसे इंस्टॉल करना है। जावा को हमने कर रखा है, ये रहा जावा का सेटअप, ये है मेरे पास पड़ा हुआ, और वेगा का सेटअप ये रहा। अब हमें इसे इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो एडमिनिस्ट्रेटर मांगेगा ये, तो एडमिनिस्ट्रेटर आपने ये रहा, तो दे दिया मैंने। तो सिंपली आपको भी ऐसे ही करना है, इन्हें मैं हटा देता हूँ। ये रहा, सिंपल सा इंस्टॉलेशन है। क्या होता है इनमें, ये रहा कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस इनकी होती है, इन पे थोड़ा सा नज़र डाल देते हैं। वैसे इतना बड़ा पड़ता कौन है, तो इस पर भी एग्री कर देते हैं। किसी तरह की दिक्कत आती है तो हम अनइंस्टॉल कर सकते हैं प्रोग्राम्स को, ठीक है। इंस्टॉल करते हैं, इंस्टॉल। तो ये रहा फ्रेंड्स, इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो चुकी है। ज़्यादा टाइम लेते, थोड़ा सा टाइम लेते, तब तक के लिए मैं वीडियो को पॉज करता हूँ, ठीक है। तो ये रहा मेरे फ्रेंड्स, इंस्टॉल भी हो चुका है। रन वेगा इसको अनटिक करते हैं, अभी रन नहीं करना है क्योंकि ऐसे नहीं चलेगा। तो ये रहा वेगा आ गया है, ठीक है। जावा भी इंस्टॉल होना चाहिए आपके इसमें। ये रहा मेरे इस पर इंस्टॉल है, तो चलाने की जरूरत नहीं, जावा अपने आप स्टार्टअप में अपने आप स्टार्ट हो जाता है। ये सिर्फ एनवायरनमेंट होता है, ऐसा कोई ऐप ऐप इसका इंटरफेस नहीं खुलता है, ठीक है। ये सिर्फ एनवायरनमेंट होता है जिस नाम से पता चला J R E Java run time environment, ये बैकग्राउंड में प्रोसेस की चलती है, ठीक है। वैसे आप लोग इंटेलिजेंट हो ही समझ में आ जाएगा। वेगा को राइट क्लिक कीजिए और run as administrator and yes give him permission. अभी अपने आप खुलता है, थोड़ा सा टाइम लेगा। और हम आपको सिखाएंगे थोड़ी बहुत BUG BOUNTY. BUG BOUNTY के बारे में अगर आपको नहीं पता है तो कमेंट कर दो यार, इस पर भी मैं वीडियो बना सकता हूँ, आपको अच्छे से समझा सकता हूँ। लेकिन फिर भी बता देता हूँ थोड़ा सा तक खुलता है कि मेरा कंप्यूटर तो है। BUG BOUNTY में क्या होता है फ्रेंड्स, जो हैकर्स है या फिर जो डेवलपर्स होते हैं, वो जो सॉफ्टवेयर या फिर अपने सॉफ्टवेयर वेब सॉफ्टवेयर सॉरी सॉफ्टवेयर्स नहीं, वैसे सॉफ्टवेयर से भी होता है, लेकिन ज़्यादातर की जाती है वेबसाइट्स पे, जो web applications होती है उन पर क्या करते हैं यार कि उन पर थोड़ी बहुत रिसर्च करते हैं, अपनी हैकिंग स्किल्स को आजमाते हैं और उनमें जो वल्नरेबिलिटी या फिर थ्रेट, उनकी जो कमियां होती है उन्हें पता करके उनके जो ओनर्स होते हैं उनको बताते हैं ताकि उन्हें उसके बदले बाउंटी मिल पाए, अर्थात मीनिंग पैसे मिल पाए। हर कंपनी उन्हें पैसे दे देती क्योंकि वो उनके हेल्प करते हैं, तो इससे वो पैसे कमा देते हैं, अच्छे खासे पैसे मिलते हैं इसके। लेकिन इतनी ईजी नहीं होती है, ऐसा नहीं कि आप एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके उस पर वो वेबसाइट डाल के बस पैसे कमा दोगे, इतना ईजी भी नहीं है। तो ये रहा वेगा खुल चुका है, बहुत पहले खुल गया था, मैं मेरे को याद नहीं रहा, ठीक है। तो ये पहले भी मैंने किया था, तो रिमूव स्कैन करते हैं। आपके लिए हम नई वेबसाइट को स्कैन करेंगे यार, क्या चिंता है, ठीक है। पहले इसके बारे में थोड़ा बहुत समझा देता हूँ कि क्या है, कैसा है, क्या क्या ऑप्शंस है, ठीक है। तब स्कैन करेंगे वेबसाइट को। तो मैं अभी स्कैनर वाले सेक्शन में है, तो प्रॉक्सी वाले सेक्शन को थोड़ा सा चेक करते हैं कि क्या है इसमें। मैं अभी, मैंने भी ढंग से देखा नहीं है, ये मेरे पिछले स्कैन का है, ये मेरे कुछ पिछले स्कैन्स का है। तो क्या होता है यार, जो रिक्वेस्ट हमारे गए थे वो सब इसमें दिखाते हैं, और जो रिस्पॉन्स आया तो उनके बारे में मतलब वो यहाँ दिखाते हैं कि क्या क्या है, मतलब किस चीज़ की प्रोटेक्शन चाहिए, क्या क्या मतलब वेबसाइट की थोड़ी जानकारियाँ होती है, ठीक है, इन्फॉर्मेशन यहाँ शो करते हैं।
तो स्कैनर की तरफ चलते हैं, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। यहाँ पर स्कैन इन्फो आपका आ जाएगा जब आप स्कैन करोगे, लेकिन वो बात की बात है। WINDOWS में जाओगे, प्रेफरेंसेस में जाओगे तो यहाँ पर इसकी थोड़ी बहुत सेटिंग्स मिलेगी। अगर आपको सेटिंग्स करनी है, अगर आपको प्रॉक्सी लगाना है तो यहाँ पर इनेबल सॉक्स प्रॉक्सी करके आप प्रॉक्सी लगा सकते हो। ये वैसे पोर्ट डिफ़ॉल्ट होता ही, ये चेंज चल जाएगा, ठीक है। ये डिफ़ॉल्ट पोर्ट यहाँ पर हो जाएगा और एड्रेस यहाँ पर फिलहाल आपको इसको रहने देते हैं। प्रॉक्सी वाले सेक्शन में यहाँ पर है आपका डिफ़ॉल्ट यूज़र एजेंट, अगर आप चेंज करना चाहो तो चेंज कर सकते हो। ऐसे ही होता क्या है, अगर आप क्या कर रहे हो, टॉर यूज़ कर रहे ऑनियन वेबसाइट्स को स्कैन करना चाहते हो, तो ये आपको यहाँ पर ये डालना, मतलब ये सही रहेगा यूज़र एजेंट। और ये आपको कहाँ मिलेगा, ये वैसे गलत होगा तो ये आपको ये मिलेगा, क्योंकि अलग अलग होते हैं यार। तो आपको टॉर के डक डक गो अगर आपका सर्च इंजन है तो वहाँ पर आपको सर्च करना है what is my user agent, जैसे कि यहाँ पर है, देख सकते हो आप लोग। तो ये वो अपने आप खुद आपको बता देगा, टॉर ही ब्राउज़र ही बता देगा कि आपको वो क्या है, तो आप वहाँ पर जाकर देख सकते हो कि यूज़र एजेंट क्या है, ठीक है। इसको हम अभी कैंसिल कर दें, कुछ नहीं छेड़ना है इसमें, प्रेफरेंस ऐसे रहने दो। अगर आपको कुछ सीखना है तो हेल्प से आप यह कर सकते हो, ऑनलाइन सजेशंस ले सकते हो। अब से स्कैन पर चलते हैं यार, कि ज़्यादा कुछ तो मैं भी नहीं सिखा सकता, मैं भी कुछ एक्सपर्ट नहीं हूँ अभी साइबर सिक्योरिटी का है, ठीक है। तो enable a base U R L for scan, यार यहाँ पर आप यू आर एल डाल के सीधे स्कैन कर सकते हो, वरना यहाँ पर चूज ए टारगेट स्कोप करके, मतलब स्कोप सेट करके पूरा यू आर एल डाल के तब आप स्कैन कर सकते हो। फिलहाल हम ये नॉर्मली करते हैं, ठीक है, बेस यू आर एल। तो आपको क्या करना है यार, एक मलिशियस वेबसाइट ले लेता हूँ मैं, डमी वेबसाइट, ठीक है। ये रहा एक, ये एक डमी वेबसाइट है, क्योंकि यार ओरिजिनल वेबसाइट से अभी हम ट्राई नहीं कर सकते, ये यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइंस के खिलाफ है, चैनल पर स्ट्राइक आ जाएगा, आपका भाई का चैनल बंद है और आप लोग भी सीख नहीं पाओगे, ठीक है। तो ओवरऑल आपको कॉपी करना है कोई सी वेबसाइट को जिसका आपको करना है स्कैन। और मैं भी आपको ये सजेस्ट करूँगा कि बिना परमिशन के किसी वेबसाइट को स्कैन ना करें, वैसे कुछ होगा नहीं, लेकिन फिर भी ये गलत है। यू आर एल कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपल यार कुछ नहीं है, ये कंट्रोल प्लस वी से यू आर एल पेस्ट करना है and click on next button. यहाँ पर दो टाइप के मॉडल्स आपको दिख रहे होंगे, एक को आपको चेक करना है, वैसे दोनों करोगे तो लेकिन वो ज़्यादा टाइम लेगा, फिलहाल हम सिर्फ डेमो दिखा रहे हैं, तो एक को चेक करते हैं। और यहाँ पर भी आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे इंजेक्शन मॉड्यूल्स के अंदर भी, मतलब किस किस तरह के थ्रेट्स आप देखना चाहते हो, तो इनको आपको जिनको एनेबल करना है वो आप एनेबल कर सकते हो, बाकी को डिसेबल कर सकते हो, ठीक है। आपको लगता है कि इस तरह के थ्रेट्स नहीं होंगे। And then click on next, इसको ऐसे ही रहने देना अगर आप कुकीज़ जोड़ना चाहते हो, ठीक है, वरना नेक्स्ट, ठीक है, ये भी ठीक है। एंड फिनिश पे करते हैं, जैसे हम फिनिश पे करेंगे यहाँ पर स्कैन स्टार्ट हो जाएगी। और ये स्कैन मैं आपको बता दूं मेरे फ्रेंड्स कि ये ले सकता है दो मिनट से आठ घंटे, एक दिन तक ये टाइम ले सकता है। अब ये किस पर निर्भर करता है, किस पर डिपेंड करता है, मैंने जैसा आपको पहले बताया था कि वेबसाइट को स्कैन करने की जरूरत क्यों पड़ती है वल्नरेबिलिटी, ये उन वेबसाइट्स पर ज़्यादातर पड़ती है जिनके यूज़र्स बड़े होते हैं, जिनके यूज़र्स बड़े होंगे वो वेबसाइट भी उतनी बड़ी होगी, ठीक है। फिलहाल ये डेमो वेबसाइट उस पर ज़्यादा टाइम लगेगा, एक से दो मिनट लगे शायद, फिर भी आप वेट कीजिए। अगर आप लेकिन किसी रियल वेबसाइट पर कर रहे हो, रियल में BUG BOUNTY कर रहे हो, तब आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है, ठीक है।
आई होप कि मेरी बातें जो मैं कह रहा हूँ आपको समझ में आ रहा है। नहीं समझ में आ रहा है, कोई कमी रह रही मेरी बातों में तो प्लीज़ यार कमेंट कर दो आपके भाई को, प्यारा था। गाली वाली मत लिखना, डर लगता है मेरे को गालियों से, पर एक प्यारा सा कमेंट तो कर ही सकते हो कि क्या कमी रह रही है, ताकि हम उसे अच्छा कर पाएँ और आपको मज़ा आए वीडियोस देखने में। तो फ्रेंड्स हमारा जो स्कैन था, स्कैन हुई वेबसाइट कंप्लीट हो चुका है। इसे एक थ्रेट भी मिला है, वो मिला है XSS, यानी कि cross-site scripting, यानी कि इससे जो है ये इफेक्ट हो सकता है ये वेबसाइट, ठीक है। लेकिन डेमो डमी वेबसाइट थी तो हमें क्या उससे वो तो यार, ठीक है। तो यहाँ पर आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। ये रहा, इसे cross-site scripting की जो थ्रेट था वो भी इसे मालूम हुआ है। तो ठीक है फ्रेंड्स, लगता है मेरे को लगता है कि आपको समझ में आया मेरी बातें और अच्छी लगी ये वीडियो। तो अच्छी लगी तो क्या यार, बस लाइक कर दो आपके भाई को, इससे ज़्यादा क्या चाहिए, ठीक है। और इस वीडियो के बारे में राय Share करो कमेंट में, पसंद आए तो दोस्तों के साथ Share, दोस्तों के साथ Share करो। चैनल पर पहली बार आए तो Subscribe कर दो। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।